जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel SON ACADEMY में हार्दिक स्वागत है। हम Bharat bhugol से संबंधित MCQ कर रहे हैं और आज उसी सीरीज़ में ही भारत की वनस्पतियां एवं वन क्षेत्र से संबंधित व्यापम और पीएससी में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको सॉल्व करेंगे तथा उनके बारे में डिटेल भी देखेंगे। तो यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है दोस्तों आपके एग्जाम के लिए, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और एक लाइक ज़रूर कर दें, और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन दिया है, निम्नलिखित में से किस स्थान में वुड स्टॉक अंतर्राष्ट्रीय विद्यालय स्थित है? ऑप्शन में दिया हुआ है मसूरी, देहरादून, शिमला, दार्जिलिंग, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका सही आंसर है ए नंबर, मसूरी। मसूरी में यह वुड स्टॉक अंतर्राष्ट्रीय विद्यालय स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में सॉरी भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में रोहला राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? इसमें ऑप्शन में दिया है महाराष्ट्र, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, असम, छत्तीसगढ़। तो इसका सही आंसर है दोस्तों C number. C number C number मतलब जो हिमाचल प्रदेश है उसमें रोहला राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। तो दोस्तों हमारे दिमाग में ये आना चाहिए कि जो हिमाचल प्रदेश है इसमें और कौन-कौन से नेशनल पार्क हैं। तो चलिए मैं बता देता हूँ, आप उसको नोट डाउन कर लीजिए या फिर याद कर लीजिए। इसमें पहला है पिन घाटी राष्ट्रीय उद्यान, दूसरा है great Himalayan national park, Inderkala national park, Kheer Ganga national park और सिंबल बाड़ा नेशनल पार्क। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान है, इसमें दिया है सरिस्का, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान और दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। इसका सही आंसर है दोस्तों सी नंबर, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चौथा नंबर, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण ने फरवरी 2016 में ओरंग टाइगर रिजर्व की स्थापना के लिए मंजूरी दे दी है। यह कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन में है महाराष्ट्र, उड़ीसा, मध्य प्रदेश और असम। तो दोस्तों इसका सही आंसर है डी नंबर असम। असम में है यह ओरंग टाइगर रिजर्व। चलिए हम लोग देखते हैं जो असम है इसमें और कौन-कौन सा नेशनल पार्क स्थित है। तो इसमें देखते हैं हम लोग काजीरंगा है, और काजीरंगा दोस्तों यह एक सींग वाले गेंडा के लिए प्रसिद्ध है और इसमें हाथी भी है। और दूसरा है डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क, तीसरा है ओरंग नेशनल पार्क जिसे राजीव गांधी ओरंग नेशनल पार्क इसका पूरा नाम है, और चौथा है दिहिंग पटकी नेशनल पार्क, पांचवा है मानस नेशनल पार्क, छठवां है नेमरी नेशनल पार्क और सातवां है रायमोना नेशनल पार्क। तो दोस्तों चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इसमें पहला मतलब इसमें क्वेश्चन है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। इसमें ऑप्शन में दिया हुआ है असम में, त्रिपुरा में और मेघालय में या फिर पश्चिम बंगाल में। तो इसका सही आंसर है दोस्तों ए नंबर, असम में। असम में काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है, जिसको मैंने अभी चौथा नंबर के क्वेश्चन में इसको डिटेल में बता रहा था, उस समय बताया हूँ कि जो मानस नेशनल पार्क है यह असम में है और काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान भी असम में ही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डॉक्टर सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? ऑप्शन में दिया हुआ है तमिलनाडु, गोवा, कर्नाटक, राजस्थान। तो इसका सही आंसर है बी नंबर, गोवा। गोवा में सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य स्थित है। इसमें देखते हैं जो सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान है यह जम्मू कश्मीर में है, परंतु जो पक्षी अभ्यारण्य है यह गोवा में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाँ ये दोस्तों, यहाँ पे जो सलीम अली पक्षी विहार पक्षी अभ्यारण्य है यह गोवा में है, याद रखना है क्योंकि कन्फ्यूजन हो जाता है। सलीम अली पक्षी, सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान भी दिमाग में आता है और उस समय गोवा या फिर जम्मू कश्मीर दोनों में से कन्फ्यूजन हो जाता है कौन सा है, तो इसको अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। ऑप्शन में दिया हुआ है पहला हिमाचल प्रदेश, बी है मध्य प्रदेश और सी है उत्तर प्रदेश और डी है उत्तराखंड में। तो दोस्तों इसका सही आंसर है डी नंबर उत्तराखंड में। उत्तराखंड में फूलों की घाटी है। तो दोस्तों आपके दिमाग में आना चाहिए कि उत्तराखंड में और कौन-कौन सा नेशनल पार्क है। तो दोस्तों मैं बता दूं कि जो नेशनल पार्क है उत्तराखंड में, वह है जिम कार्बेट नेशनल पार्क। यह भारत का पहला नेशनल पार्क है। उसके बाद में राजाजी नेशनल पार्क, नंदा देवी फूलों की घाटी, गंगोत्री नेशनल पार्क, गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क। इस प्रकार से जो छः मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं वे नेशनल पार्क हैं, जिसको आप लोग नोट डाउन या फिर याद कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आठवां नंबर। किस राज्य में नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? इसमें ऑप्शन में दिया हुआ है कर्नाटक, केरल, असम, झारखंड। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ए नंबर कर्नाटक। कर्नाटक में नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। तो दोस्तों और इसमें जो कर्नाटक है उसमें और कौन-कौन सा नेशनल पार्क है इसको भी देख लेते हैं। आप सुन लीजिए और याद कर लीजिए या फिर इसको नोट डाउन कर लीजिए। तो इसमें देखते हैं, पहला है बनरघट्टा नेशनल पार्क। यहाँ पे स्थापित जो तितली पार्क है भारत का एकमात्र तितली पार्क है। दूसरा नंबर देखते हैं बांदीपुर और तीसरा है नागरहोल नेशनल पार्क। ये जो तीनों है नेशनल पार्क ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि जो तितली के लिए प्रसिद्ध है बनरघट्टा और बांदीपुर और नागरहोल के लिए है हाथी के लिए। और चौथा है अंसी नेशनल पार्क, कुद्रेमुख और मुदुमलई। ये जो तीन नेशनल पार्क हैं ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन याद रखे रहिए दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नोकरेक संरक्षित जैवमंडल किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन में दिया हुआ है अरुणाचल प्रदेश में, असम में, मणिपुर में और मेघालय में। तो दोस्तों इसका सही आंसर है डी नंबर मेघालय में। दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन की जो संख्या है वो अलग है, पीडीएफ में आगे पीछे हो गया है, तो अपने को तो क्वेश्चन सॉल्व करना है। चलिए इसमें क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, इससे कोई परेशानी नहीं होना चाहिए कि क्वेश्चन संख्या अलग-अलग लिखाया है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखते हैं चौबीस नंबर जो क्वेश्चन है इसमें इसका सही आंसर क्या होगा और क्वेश्चन क्या है इसको भी देख लेते हैं। किस राष्ट्रीय उद्यान में बाघ संरक्षण, हाथी संरक्षण और एक जैवमंडल संरक्षण परियोजना सम्मिलित है? इसमें ऑप्शन में दिया हुआ है Corbett tiger reserve, Manas tiger reserve, Bandhavgarh tiger reserve और पन्ना टाइगर रिजर्व। दोस्तों इसका सही आंसर है B number Manas tiger reserve. जो मानस टाइगर रिजर्व है यह बाघ संरक्षण, हाथी संरक्षण और एक जैवमंडल संरक्षित परियोजना सम्मिलित है इसमें मानस टाइगर रिजर्व में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। खाली स्थान या फिर ब्लैंक को टाइगर कैपिटल ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। इसमें ऑप्शन में दिया हुआ है नैनीताल, पेरियार, नागपुर, भोपाल। दोस्तों दोस्तों इसका सही आंसर है सी नंबर नागपुर। नागपुर को टाइगर कैपिटल ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इसमें दिया हुआ है, क्वेश्चन में है, कौन सा राज्य जवाई वनों का गृह है जिसे संरक्षित क्षेत्र का दर्जा दिया गया है? इसमें ऑप्शन में दिया हुआ है असम, झारखंड, मध्य प्रदेश, राजस्थान। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी डी नंबर राजस्थान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत वन रिपोर्ट 2015 के अनुसार कुल वन एवं वृक्ष आच्छादित क्षेत्र कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? इसमें ऑप्शन में दिया हुआ है ए नंबर है चौबीस दशमलव एक छः प्रतिशत और बी है चौदह दशमलव दो छः प्रतिशत, सी है इकतीस दशमलव एक दो प्रतिशत और डी है अठारह दशमलव चार तीन प्रतिशत। दोस्तों इसका सही आंसर है ए नंबर चौबीस दशमलव एक छः प्रतिशत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू किया गया? इसमें ऑप्शन में दिया हुआ है ए नंबर है उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ तिहत्तर में, उन्नीस सौ चौरासी में और उन्नीस सौ इक्यानवे में। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी नंबर उन्नीस सौ तिहत्तर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में वन आवरण से घिरा सबसे बड़ा क्षेत्र कौन सा है? ऑप्शन में दिया हुआ है अरुणाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, उड़ीसा और छत्तीसगढ़। तो इसका सही आंसर है दोस्तों बी नंबर मध्य प्रदेश। भारत में वन आवरण में वन आवरण से घिरा सबसे बड़ा क्षेत्र कौन सा है? मध्य प्रदेश है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? इसमें ऑप्शन में दिया हुआ है उड़ीसा, मध्य प्रदेश, असम, त्रिपुरा। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ए नंबर उड़ीसा। उड़ीसा में भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान है।
यह रिडले कछुए के लिए रिडले कछुए के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रामेश्वरम और तूतीकोरिन के बीच 21 द्वीप किस चर्चित नाम से जाने जाते हैं जो कि दुनिया का बेहतरीन समुद्री बायोस्फीयर रिजर्व है? इसमें ऑप्शन में दिया हुआ है, ए है हैवलॉक आइलैंड, बी है पाक जलडमरू मध्य, पाक स्ट्रेट, या फिर सी है इंदिरा पॉइंट और डी है मन्नार की खाड़ी। तो इसका सही आंसर है दोस्तों डी नंबर, मन्नार की खाड़ी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इसमें भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? ऑप्शन में दिया हुआ है यहाँ पे गुजरात, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी नंबर, कर्नाटक। कर्नाटक में बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से किस राज्य में कुल क्षेत्रफल का सबसे कम प्रतिशत वन आच्छादन है? ऑप्शन में दिया है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश तो बहुत अधिक वाला है तो यह नहीं हो सकता। पंजाब, असम, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटक। तो इसका सही आंसर है दोस्तों बी नंबर, पंजाब। पंजाब में सबसे कम प्रतिशत वाला वन आच्छादन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में वनों का प्रतिशत सबसे अधिक है? सबसे अधिक यहाँ पे बताना है दोस्तों, इसमें ऑप्शन में दिया हुआ है मिजोरम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा। तो दोस्तों इसका सही आंसर है मिजोरम। मिजोरम में जो वनों का प्रतिशत है सबसे अधिक है पूरे भारत में और सबसे कम है पंजाब में। प्रतिशत में देखें तो सबसे कम है पंजाब में और सबसे अधिक है मिजोरम में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन से प्रकार का वन भारत में सर्वाधिक भूभाग आच्छादित करता है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन दिया हुआ है उष्णकटिबंधीय, उष्णकटिबंधीय और दिया हुआ है यहाँ पे ए नंबर पे है उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन, बी है उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन, सी है उष्णकटिबंधीय नर्म सदाबहार वन और सॉरी अर्ध सदाबहार वन और डी है उष्णकटिबंधीय शुष्क सदाबहार वन। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी नंबर, उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के किस क्षेत्र में एल्पाइन वन पाए जाते हैं? ऑप्शन में दिया है दक्कन का पठार, हिमालय की चोटियाँ, पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट। दोस्तों इसका सही आंसर है बी नंबर, हिमालय की चोटियाँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें भारत में निम्नलिखित में से किस प्रकार के वन में चीड़ का वन पाया जाता है? ऑप्शन में दिया है उष्णकटिबंधीय आर्द्र आर्द्र प्रकार का, उष्णकटिबंधीय शुष्क प्रकार का, या फिर पर्वतीय उपोष्ण प्रकार का और अल्पाइन प्रकार का। तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी नंबर, सी नंबर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सोलह नंबर। भारत में मैंग्रोव ज्वारीय वन वनस वनस्पति मुख्यतः पाई जाती है। ऑप्शन में दिया हुआ है मालाबार, सुंदर वन, कच्छ का रण और दंडकारण्य। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी नंबर, सुंदरवन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। काजीरंगा नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन में दिया हुआ है पंजाब, छत्तीसगढ़, असम, मध्य प्रदेश। इसको मैंने पहले भी बता दिया है। इसका सही आंसर होगा सी नंबर, असम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मानस टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है? इसका सही आंसर यहाँ पे बताना है। ऑप्शन में दिया हुआ है असम में, राजस्थान में, उत्तराखंड में, मध्य प्रदेश में या फिर पश्चिम बंगाल में। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ए नंबर, असम में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं उन्नीस नंबर। किस भारतीय राज्य में सबसे अधिक वन आच्छादित है? क्वेश्चन रिपीटेड है। इसका सही आंसर है डी नंबर, मध्य प्रदेश में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के वनों के किस प्रकार में मैंग्रोव सबसे महत्वपूर्ण वृक्ष है? ऑप्शन में दिया हुआ है उष्णकटिबंधीय आर्द्र पतझड़ वाले वन, उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वाले वन और सी है ज्वारीय वन, डी है उपोष्णकटिबंधीय आर्द्र वन और ई है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी नंबर, ज्वारीय वन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का पहला समुद्री जैव विविधता राष्ट्रीय केंद्र M B national centre for marine biodiversity कहाँ स्थित है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी नंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का एकमात्र डॉल्फिन अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों इसका सही आंसर बताना है। इसमें ऑप्शन में दिया हुआ है बिहार में, उड़ीसा में, पश्चिम बंगाल में और एक दिया हुआ है असम में या फिर उत्तर प्रदेश में। तो इसका सही आंसर है दोस्तों ए नंबर बिहार में है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो आप लोगों को पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ में शेयर करना ना भूलिए। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और ऐसी ही वीडियो पाने के लिए। Thank you so much.